भारतिया रेल लगातार आधुनुत्ता की ओर तेजी से आगे बढ़ रही है साथ ही पर्यवरर सनरक्षर को ध्यान में रखकर वो ट्रेन की सुविधाओं में बदलाव कर रही है स्वक्ष रेल स्वक्ष भारत अभियान के तहत पुरवत्तर रेल्वे ट्रेनों में अब बायो टॉलेट लगवा रहा है बायो टॉलेट की वज़ہ से अब गन्दगी पट्रियों पर नहीं गिरेगी इस संबद में पूर्वत्तर रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी पंकच कुमार सिंग ने बताया कि स्वक्ष भारत मिशन जब शुरू हुआ था तब से रेलवे बहुत बड़ा इनिशेटिव लेकर बायो टॉलेट ट्रेनों में लगाना शुरू किया था जिसके वजह से पट्रियों पर गंदगी गिरती थी वो दिखना बंद हो गई पूर्वत्तर रेलवे के सभी ट्रेनों में बायो टॉलेट लग चुका है सर्फ डबल डेकर ट्रेनों में बायो टॉलेट अभी लगना बाकी है इसके अलावा मुख्य जनसंपर्क अधिकारी पं अभू नहीं फ्यालती है इस संबन में गोरगपुर ने उसे बात करते हुए पुर्वत्तर रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी पंकज कुमार सिंग ने बताया रेलवे जब हम लोगों ने शुक्ष भारत मिशन जब शुरू हुआ था देश में तो उसमें रेलवे ने बहुत बड़ा इनिसियेटिव लेते हुए बायो टॉयलेट सभी टेनों में लगाना शुरू किया था जिसके वज़ासे जो पतरियों पे गंदगी गिरती थी वो बंद हो गई लगभग पुर्वोतर रेलवे के सभी टेनों में बायो टॉयलेट लग चुका है सभी कोचेस में लग चुका है केवल डबल डेकर एक रेक हमारी चलती थी लगनों से उसमें टेक्निकल प्रॉब्लम के वज़य से अभी तक नहीं लग पाया था उन कोचेस को प्रॉश्वाजव पियो घूया गया है गोरभपूर वक्शॉप में और यहां पर उसमें बायो टॉयलेट फिट्मेंट का कारें चल रहा है उसके लिए जहां बायो टॉयलेट टैंक लगाया जाता है वहां पर सपेस डबल डेकर कोच में नहीं था उसका क्रोईजन किया ग और इस प्रकार से अब गोरगपुर में या यानियार में कहलें जितनी टेने हमारे पास है तो हम मैंटेन करते हैं सब बायो टोयलेट यूख्थ हो जाएंगी इसमें अधनिकता के करम में हम लोगों ने एक बायो वैकूम टोयलेट भी एक हमसपर रेक में लगाया है जो की करते हैं और अच्छा कारे करता है